नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 28 जून यानी कि बुधवार को मंथली एक्सपायरी है, किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने क्लियर डिस्कस किया था, अगर मार्केट हल्की फुल्की गैप ओपन होती है या बड़ा भी गैप ओपन होती है तो हम नेगेटिव नहीं बनेंगे, क्योंकि मार्केट में हम नेगेटिव तभी बनेंगे जब इस ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट ट्रेड करना शुरू कर देगी। तो हमने डिस्कस क्या, क्या, क्या किया था, अगर मार्केट गैप ओपन होती है तो हम वेट करेंगे कब ये गैप फिल करे और कहीं ना कहीं यहां से पॉजिटिव कैंडल बनती है तो हम रिकवरी प्लान करेंगे। सेम निफ्टी बैंकनिफ्टी दोनों में दोस्तों आप अगर देखोगे तो एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था और इसके ब्रेकआउट पर हम ट्रेड करने वाले थे। बहुत अच्छा दोस्तों मोमेंटम मिला। मैंने आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में पेपर ट्रेड करने के लिए TELEGRAM चैनल पर कॉल साइड की स्टडी दी थी। दोनों में दोस्तों फंड मेरे ख्याल से डबल से भी ज्यादा का हो गया। खैर वो तो दोस्तों कोई कॉल टिप्स नहीं थी, पेपर ट्रेड करने के लिए थी। लेकिन आप दोस्तों मुझे ये बताइए किस किस को दोस्तों इस मोमेंटम का लॉजिक समझ में आया, क्योंकि कल मैंने आपको ये बताया था कि टेक्निकल एनालिसिस इतना बेस्ट नहीं है जितना ऑप्शन चैन एनालिसिस करना बेस्ट रहेगा। और ऑप्शन चैन में मैंने आपको पोजीशन बताई थी, यहां पर भी थी, यहां पर भी थी, और मैंने आपके साथ डिस्कस किया था जैसे जैसे मार्केट अपसाइड जाना शुरू करेगी, अगर ये पोजीशन आम लोगों की है तो ऑपरेटर ट्रैप करेंगे और जैसे इन लोगों के स्टॉप लॉस हिट होंगे मार्केट में एक शार्प मोमेंटम आ सकता है। और वही मोमेंटम दोस्तों आज आपको देखने को मिला, क्योंकि दोस्तों जितने भी कॉल राइटर थे इतने कॉन्फिडेंट लेवल पर थे। मैं आपको दिखाऊंगा आज के ऑप्शन चेन एनालिसिस जब हम करेंगे कैसे लोगों को ट्रैप किया गया, यानी कि जो ज्यादा अग्रेसिव कॉल राइट करके गए थे। जिससे पहले दोस्तों डिस्कस कर लेते हैं कल कैसा मोमेंटम रह सकता है बैंक निफ्टी में और निफ्टी में। देखिए किस लेवल पे हमको दोस्तों अच्छा ट्रेड मिल सकता है। ये हमारा ट्रैप जोन था 44,000 से 44,100 के बीच में, और सही बताऊं तो दोस्तों 44,000 तक ही मेरा आज का पहला टारगेट था। और अगर आप देखोगे तो ये दो नेगेटिव कैंडल बिल्कुल टच किया, यहाँ के पेंडिंग ऑर्डर खत्म किया और फिर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया। अब देखिए अचानक से दोस्तों मैं ज्यादा बुलिश तो नहीं बनूंगा। कब मैं बुलिश बनूंगा कॉल साइड जाने के लिए, कल एक्सपायरी है दोस्तों, आपको पता होगा एक्सपायरी परसों होनी थी, कल की छुट्टी थी, लेकिन एक्सचेंज ने उसको बदल दिया है, तो कल मार्केट खुलेगी तो एक्सपायरी है। और बहुत सारी पोजीशन दोस्तों आज ही इधर उधर हो गई होंगी क्योंकि एकदम से न्यूज आई थी। अब तो कल ज्यादा पोजीशन हो सकता है नहीं मिले एट the money की प्राइस पे। ऐसा दोस्तों मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इतने ज्यादा लोग आज ट्रैप हुए हैं और आपको देखने को मिलेगा कि कितनी ज्यादा पोजीशन निकली है आज ऑप्शन चैन में।
तो क्लियर हमको अच्छा मोमेंटम कब मिलेगा बैंक निफ़्टी में? मान लीजिए बैंक निफ़्टी दोस्तों कल फ्लैट ओपन होती है, चवालीस हज़ार एक सौ इक्कीस के आसपास क्लोजिंग आई है, फ्लैट ओपन हो तो हम क्या करेंगे, वेट करेंगे। कहां तक आने का, वापिस से चवालीस सौ तक आने का। अगर दो, ये देखिए परफेक्ट एक रीटेस्ट पॉइंट है दोस्तों बैंक निफ़्टी का, ध्यान से सुनिएगा। बैंक निफ़्टी अगर फ्लैट ओपन हो, हल्की फुल्की गैप ओपन हो, हम थोड़ा सा नीचे आने का इंतजार करेंगे ताकि जो आरएसआई ओवरसोल्ड हुआ है वो भी थोड़ा सा कूल हो जाए। और जब नीचे आने के बाद इस कहीं ना कहीं चवालीस हजार के आसपास अगर कोई बुलिश कैंडल हमको मिलेगी तो बेस्ट ट्रेड दोस्तों हमको यहीं पे मिल सकता है। दिन का लो हम स्टॉप लॉस डालेंगे, जैसे उस बुलिश कैंडल का हाई ब्रेकआउट आके प्राइस एक्शन बनेगा तो फिर हमारे टारगेट चवालीस हजार चार सौ, चवालीस हजार पांच सौ ये हो जाएंगे। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। आज दोस्तों मैंने आपको दो तीन बार बताया था TELEGRAM पे भी कि दिन का हाई ब्रेक होने के बाद अगर अच्छा सा स्विंग बनता है तो ही हमको बड़े टारगेट प्लान करने हैं। इससे ज्यादा दोस्तों बढ़िया प्राइस एक्शन रिटेस्ट हो नहीं सकता है। अगर सेम टू सेम कल भी बनता है, बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होकर थोड़ा सा नीचे आए, क्योंकि दोस्तों जो लोग चवालीस हजार के ब्रेकआउट पे पोजीशन मतलब ट्रेड करना चूक गए हैं, यानी कि देखिए बहुत रिटेस्ट होता क्यों है आप पहले ये समझिए। रिटेस्ट दोस्तों हमेशा इसलिए होता है ताकि जो ब्रेकआउट लेवल पे लोग चूक गए थे, मतलब मौका चूक गए थे ट्रेड लेने का, तो वो इंतजार करते हैं कब उनकी रडार में मार्केट आए और फिर से वो एंट्री करे और मार्केट, मार्केट एक शार्प रिकवरी करती है। फिर रिटेस्ट पॉइंट, इसीलिए रिटेस्ट पॉइंट से मार्केट रिकवरी करती है। तो हमको बस यही देखना होगा, सेलर दोस्तों एक बार ट्राई करेंगे नीचे लेके आने का और हमको यही चाहिए, और जैसे ही नीचे आएगा यहाँ पे अगर हमको कोई भी साइन मिलता है बुलिश कैंडल का तो हम रिकवरी प्लान करेंगे और अच्छा मोमेंटम फिर हमको देखने को मिल सकता है। पुट साइड दोस्तों कब जाएंगे? देखिए पुट साइड मेरे ख्याल से दोस्तों अभी ज्यादा अग्रेसिव जाना ठीक नहीं रहेगा। हाँ, तैंतालीस हजार नौ सौ के कहीं ना कहीं इसके नीचे हम एक स्कैल्पिंग ट्रेड मिल सकता है वापिस से तैंतालीस हजार सात सौ तक। अगर दोस्तों कल bank Nifty gap down open होती है, फ्लैट ओपन होती है तो पुट साइड जाने में थोड़ा सा जोर लगेगा, लेकिन अगर इस पॉजिटिव सिनेरियो में bank Nifty gap down open हो जाती है तो हमको एक मोमेंटम मिल सकता है। लेकिन जब तक प्राइस एक्शन ना बने तब तक दोस्तों हम पुट साइड जाने का कोई मतलब नहीं। प्राइस एक्शन से मेरा मतलब है गैप डाउन ओपन हो बैंक निफ़्टी तैंतालीस हजार नौ सौ के आसपास, थोड़ा सा नीचे आए, तैंतालीस हजार नौ सौ के नीचे निकले, इस तरीके का एक स्विंग बनाए और अगर फिर से नीचे जा रही है तो जो ये स्विंग बनेगा यहाँ पे, चाहे वो पांच मिनट के टाइम फ्रेम में बनो, इसका लो टूटते ही हम साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के सौ या डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट के लिए एक स्कैल्पिंग ट्रेड हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। असल में दोस्तों हमको मोमेंटम तब मिलेगा पुट साइड का जब बैंक निफ़्टी बड़ा गैप डाउन ओपन हो और ये जो आज का लो है, ये जो स्विंग बना है, ये दो सौ दिन का और पचास दिन का मूविंग एवरेज है, इसके नीचे अगर बैंक निफ़्टी ट्रेड करना शुरू करती है, एक प्राइस एक्शन बना देती है, तब हम पुट साइड प्लानिंग अग्रेसिव कर सकते हैं। साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के तैंतालीस हजार वापिस से पांच 400 इस टारगेट के लिए, यानी कि थोड़े से बड़े टारगेट के लिए। बस एक चीज याद रखना भाई, एक स्विंग जरूर बनने देना, यानी कि डाउन आए इस तरीके का एक स्विंग जरूर बनने देना। जब तक प्राइस एक्शन ना बन जाए, कंफर्म ना हो जाए, तब तक हम पुट साइड जाने वाले नहीं है। भले ही आप ट्रेड ही मत करना कल, क्योंकि कल वैसे भी मार्केट हो सकता है ज्यादा वोलेटाइल रहे, क्योंकि एक्सपायरी एक दिन पहले हो गया तो लोगों को पोजीशन संभालने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी। तो वोलेटाइल अगर आपको दिखती है और इस तरीके का जब तक आपको स्विंग ना दिखे तब तक हम पुट साइड प्लानिंग नहीं करेंगे। इससे अच्छा हम ट्रेड ही नहीं करेंगे अगर स्विंग ना बना तो। अगर दोस्तों बहुत बड़ा गैप ओपन हो जाए बैंक निफ़्टी, तब भी हम थोड़ा सा पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और इसलिए दोस्तों मैं ये बात बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप इंडिया विक्स देखोगे ना, इतनी ज्यादा कूल हो चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूं, एक मिनट रुकिए। इंडिया विक्स ये रहा, देखिए अगर दोस्तों आप इंडिया विक्स को मंथली टाइम फ्रेम में देखोगे तो मतलब रेयर चांस है। कब आई थी इंडिया विक्स, मतलब मेरे ख्याल से ऑल टाइम लो के आसपास इंडिया विक्स चल रही है। तो दोस्तों इंडिया विक्स जब कूल डाउन होती है तो मार्केट में मोमेंटम होने के हाई चांस रहते हैं, किस साइड, डाउन साइड, क्योंकि इंडिया विक्स को तो ऊपर जाना ही पड़ेगा भाई। और जब इंडिया विक्स ऊपर जाएगी तो जब तक मार्केट नीचे नहीं जाएगी, इंडिया विक्स ऊपर नहीं जाएगी। तो एक काम हम कर सकते हैं, मान लीजिए बड़ा गैप ओपन हो जाए बैंक निफ़्टी चौतालीस चौवालीस हजार चार सौ पांच सौ इस रेंज में, और अगर दोस्तों यहाँ पे हम एक नेगेटिव कैंडल बन जाती है इस तरीके की, नेगेटिव कैंडल बनी, नौ तीस वाली स्ट्रेटजी बेस्ट रहेगी। दिन का हाई स्टॉप लॉस डालेंगे, जैसे ही दिन का लो ब्रेक होके इस तरीके का एक रिटेस्ट बनेगा तो चवालीस हजार के टारगेट के लिए हम पुट साइड भी या फिर चवालीस हजार सौ के एक सौ पचास के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के। ये अगर दोपहर पहले हो जाता है तो फिर दोपहर बाद हम रिकवरी भी प्लान कर सकते हैं। इससे दोस्तों क्या होगा कि इंडिया विक्स जो थोड़ी सी ज्यादा कूल डाउन हुई है वो भी थोड़ी सी सुधर जाएगी और फिर मार्केट के पास एक बहाना भी हो जाएगा फिर अपसाइड जाने का, क्योंकि इंडिया विक्स कूल डाउन हो चुकी है। एक चीज याद रखना दोस्तों, अगर मार्केट गलती से भी कल डाउन साइड आ जाती है गैप डाउन ओपन होके, सॉरी गैप ओपन होके, और फिर दो या तीन दिन के अंदर अंदर अगर चवालीस तैतालीस हजार पांच सौ छह सौ इस लेवल के नीचे ट्रेड करना शुरू कर देते हो तो फिर हमको थोड़ा सा बड़ा टारगेट भी देखने को मिल सकता है डाउन साइड। क्यों? क्योंकि इंडिया विक्स जो है वो काफी कूल डाउन चल रही है। मुझे बस यही डर है दोस्तों, और कोई डर नहीं है। मार्केट में मैं बुलिश हूं और जितने दिन से हम बुलिश हैं मार्केट में उतने बार हमको अच्छा प्रॉफिट भी मिला है, लेकिन इंडिया विक्स का वजह से मेरा थोड़ा सा हिचकिचाहट हो रही है कि अगर हम ऊपर से प्राइस एक्शन कोई नेगेटिव बना तो पुट साइड भी जा सकती है मार्केट थोड़े से बड़े टारगेट के लिए, लेकिन प्राइस एक्शन हम जरूर बनने देंगे। चलिए निफ़्टी का देख लेते हैं। अगर मैं आपकी तो आपको आज स्टडी दिखाऊं दोस्तों, निफ़्टी में भी देखिए, अगर आप पिन पॉइंट देखिए आप निफ़्टी का, बिल्कुल हमारी लाइन के पास से मार्केट ने रिकवरी किया निफ़्टी ने भी, और यही बात हमने सुबह सुबह के व्यू में बोली थी TELEGRAM पे, अगर आप पढ़ोगे ध्यान से दोस्तों। मार्केट आज गैप अप ओपन हो रही है, अभी तक का डेटा भी पॉजिटिव बना हुआ, आज और कल के मार्केट के व्यू में कोई फर्क नहीं, यानी एकदम से बुलिश मत होना, खुलकर थोड़ा सा नीचे आकर गैप भरकर वापिस दिन का हाई ब्रेक कर तब हम बुलिश बनेंगे, ठीक है। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। फिर दोस्तों ये बाइंग सेलिंग एरिया मैंने डाले थे, बिल्कुल आप मैच करके देख लेना, बहुत अच्छा मोमेंटम रहा इनके ये लेवल टूटने पर।
और फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि कहाँ से रिकवरी आ सकती है, और मिला के देख लेना भाई, तकरीबन वहीं से रिकवरी आई है, ठीक है। ये स्टडी थी आज, कॉन्फिडेंस लेवल देखिए भाई, निफ्टी में भी हम कॉल साइड गए पहले और बैंक निफ्टी में भी हम कॉल साइड गए। खैर दोस्तों ये कोई कॉल टिप्स नहीं है, इसमें हमको बड़े अच्छे पॉइंट मिले हैं। अगर आप लास्ट तक देखोगे तो निफ-, बैंक निफ्टी 180 से 400-500 के आसपास गई, निफ्टी 40 से 85 के आसपास गई, अच्छे टारगेट थे। खैर दोस्तों ये कोई कॉल टिप्स नहीं है, ये पेपर ट्रेड करने के लिए मैं देता हूं ताकि जो नए लोग हैं वो ट्रेड करना सीख सकें, एग्जिट एंट्री पॉइंट को सीख सकें। ये कोई कॉल टिप्स ना माने भाई इनको। <coughs> हाँ, अगर आप सीखने आते हो बाइंग सेलिंग एरिया या फिर मेरा व्यू अगर आपको जानना लाइव मार्केट में, मैं जितने मेरे, मेरे से बन पड़ता है भाई मैं अपडेट देता रहता हूँ इस TELEGRAM चैनल पर। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। सौ, सौ परसेंट फ्री चैनल है। एक चीज़ याद रखना दोस्तों, इस लोगों से, इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर भी आपको हमसे ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो मेरे नाम से लोगों को लूट रहे हैं। उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे क्योंकि उनके जो सब्सक्राइबर हैं वो बोट सब्सक्राइबर हैं, फेक सब्सक्राइबर हैं। 40,000, 45,000, 60,000 ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे उनकी पोस्ट पर। तो प्लीज़ भाई अभी बैच भी ए-, एक महीने बाद शुरू होगा, हाँ रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो, लेकिन मेरे नाम से कॉल टिप्स के लिए किसी को पैसे मत देना भाई। ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मैं कोई कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना ही मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है। प्लीज़ भाई इस फ्रॉड लोगों से बच के रहें। <coughs> चलिए निफ्टी का देखते हैं। निफ्टी की क्लोजिंग आई है दोस्तों 18,817 पे। निफ्टी अभी थोड़ा सा ऑल टाइम हाई से 100 पॉइंट के आसपास दूर है, तो मोमेंटम कैसा रहेगा निफ्टी में भी दोस्तों हम सेम टू सेम यही अप्लाई करेंगे। इस लाइन को मैं उठाकर अगले रिटेस्ट लेवल पर रख देता हूं जो कि 18,750-60 का लेवल है। अगर इसको मैं डिलीट कर देता हूं क्योंकि इस लाइन का अभी कुछ काम नहीं है। ऊपर सेलिंग एरिया दोस्तों नजदीक है निफ्टी के अंदर। अगर निफ्टी दोस्तों कल फ्लैट ओपन होती है और नीचे आना शुरू होती है तो हमको बेस्ट ट्रेड 18,750 या फिर 760 के आसपास मिलेगा। 50 और 200 दिन की मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी है। यहाँ पे अगर कोई बुलिश कैंडल बना देती है निफ्टी तो दिन का लो स्टॉप लॉस रहेगा। जैसे उस कैंडल का हाई ब्रेकआउट होगा इस तरीके का प्राइस एक्शन बनेगा, एक स्विंग बनेगा, तो हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के ऑल टाइम हाई के टारगेट के लिए या फिर अठारह हज़ार छह सौ सा-, अठारह हज़ार आठ सौ साठ के टारगेट के लिए, ठीक है। अगर दोस्तों निफ्टी फ्लैट ओपन होकर डायरेक्टली ब्रेकआउट दे तो हम तब तक बुलिश नहीं होंगे तब तक इस सेलिंग एरिया को क्रॉस ना कर दे। अगर दोस्तों निफ्टी फ्लैट ओपन होकर इस सेलिंग एरिया को ब्रेकआउट दे देती है 18,860 के लेवल को, या फिर इस सेलिंग एरिया में जाके थोड़ा सा समय बिता के फिर ब्रेकआउट दे रही है, तो फिर हम 20-30 पॉइंट का एसएल डाल के फिर 18,900 920 के टारगेट के लिए कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक चीज दोस्तों याद रखना, अगर निफ्टी हल्की फुल्की गैप डाउन ओपन होती है और अपसाइड जाना शुरू करती है और यहाँ पे जाके कोई नेगेटिव कैंडल बना देती है और उस लो, उस कैंडल का फिर लो ब्रेक होना शुरू हो जाता है, तो दिन का हाई स्टॉप लॉस डालेंगे, और अठारह हज़ार आठ सौ सात सौ साठ के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि एक सेलिंग एरिया अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है, ठीक है। हाँ, बहुत बड़ा गैप ओपन हो जाती है, मान लीजिए अठारह हज़ार आठ सौ अस्सी इस किसी रेंज में गैप ओपन हो जाती है तो हम वेट करेंगे इस लेवल को डिफेंड करें या नहीं करें। अगर कोई पहली कैंडल बुलिश बन जाती है तो फिर हम रिकवरी प्लान और उसका हाई ब्रेक होकर प्राइस एक्शन बनता है तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। और अगर नेगेटिव कैंडल बन जाती है और उसका लो ब्रेक होता है तो दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के हम वापस से अठारह हज़ार सात सौ पचास साठ इस टारगेट के लिए पुट साइड प्लानिंग करेंगे। बहुत बड़ा अगर गैप ओपन हो जाती है तो हमारे लिए कुछ नहीं बचेगा ट्रेड करने के लिए, हम अगले दिन के लिए यानी कि <coughs> मंडे या फिर शुक्रवार के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा बड़े गैप अप में फिर दोस्तों मार्केट वोलेटाइल हो जाएगी और एक साइडवेज भी रह सकती है। पुट साइड दोस्तों निफ्टी में कब जाएंगे, जब निफ्टी अठारह हज़ार सात सौ चालीस पचास इसके नीचे, यानी कि ये जो स्विंग है इसके नीचे आना शुरू हो जाएगी, गैप डाउन ओपन हो, फ्लैट ओपन हो, अठारह हज़ार सात सौ तीस चालीस इसके नीचे निकल के इस तरीके का प्राइस एक्शन अगर बनाती है तो फिर हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के वापस अठारह हज़ार छह सौ साठ पचास के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। बहुत बड़ा अगर गैप डाउन ओपन हो जाती है तो भी हम नेगेटिव बन जाएंगे। कहां तक के टारगेट के लिए, यहां तक के टारगेट के लिए हम नौतीस वाली स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों ऑप्शन चेन की मैं बात करूं निफ्टी की, देखिए आज दिखाता हूं आपको ऑप्शन चेन में जी बिल्कुल हमारा प्रिडिक्शन कल देखा था ये लोग माइनस देखिए कितने लोगों को ट्रैप किया भाई, यहाँ पे भर भर के पोजीशन थी। मैंने आपको कल 700, 750, 800, 850 हर लेवल पर 50 के लेवल पर भी बहुत ज्यादा ओपन इंटरेस्ट था, सभी के सभी निकल गए। और यही हम चाहते थे कि ये लोग अगर निकलेंगे तो पोजीशन काटेंगे तो शॉर्ट कवरिंग आएगी, क्योंकि ये पोजीशन काटेंगे पैनिक होके जैसे जैसे ऊपर जाती जाएगी। अब देखिए, और इसी वजह से इतना शार्प मोमेंटम आया। अब देखिए पुट साइड देखिए कितनी ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हो गया। तो 18,800 का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 18,900 का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर 800 के ऊपर निकलती है, प्राइस एक्शन बनाती है तो 900 तक के टारगेट मिल सकते हैं। 900 950 पर जाके अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनाती है तो वापस नीचे भी आ सकती है। सपोर्ट दूसरा जहां तक बात करूं 18,700 के पास सपोर्ट है, तो अगर डायरेक्टली गैप डाउन 700 के आसपास खुल जाते हैं तो रिकवरी भी आ सकती है, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है 700 पे। फिर भी हम 10 बजे के बाद दोस्तों ऑप्शन चैन देखेंगे, क्योंकि पोजीशन जो निकलनी होंगी निकल जाएंगी, नई ऐड होनी होगी नई ऐड हो जाएंगी। बैंक निफ्टी में देखिए चवालीस हज़ार का लेवल जो कि मैंने आपको चार्ट में बताया इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, रिटेस्ट लेवल है। यहाँ पे आके अगर हमको कोई बुलिश कैंडल मिले, उसका हाई ब्रेक हो, तो हमको वापस से ऑल टाइम हाई भी देखने को मिल सकता है। और ऊपर की जहां तक बात करूं चौवालीस हज़ार दो सौ का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है, फ्लैट ओपन होती है और इसके ऊपर निकलती है तो फिर हमको चौवालीस हज़ार पाँच सौ हमारा पहला टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ये लेवल थे दोस्तों निफ्टी बैंक निफ्टी के सारे कुछ मैंने आपको बता दिए हैं। मजा आ रहा है एनालिसिस में तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।